और अब बात करेंगे देश की तरक्की को रफ्तार देने वाली बुलेट ट्रेन की देश में बुलेट ट्रेन के चलने का सभी को बेसबरी के साथ इंतजार है इस प्रोजेक्ट में जेपैन की भी दिल्चस्पी है क्योंकि ये परियोजना दोनों ही देशों के रिष्टों को और जादा मजबूती देगी और यही वज़े है कि भारत में जेपैन के राजदूद गुजरात में चल रहे बुलेट ट्रेन के काम को देखने के लिए पहुँच गया है मुंबई हमदाबाद हाई स्पीड रेल प्रोजेक्ट को जापान सरकार की मदद से पूरा किया जा रहा है जिसे तैवक्त पर पूरा करने के लिए इंजिनियर और मजदूर दिन रात काम में जुटे हुए है इस बीच भारत में जापान के राजदूत हिरोश्य सुजू की इस हाई स्पीड रेल कॉरीडोर परियोजना का निडिक्शन करने पहुचे उन्होंने गुजरात के नफसारी में इस परियोजना पर काम कर रहे लोगों से मुलाकात भी की निडिक्शन के बाद हिरोश्य सुजू की ने इस बुलेट ट्रेन परियोजना की तारीफ की उनके मुतावी की ये परियोजना भारत में हाई स्पीड रेल की दिशा में करान्ती लाएगी उमीद जताई जा रही है कि सूरत और बिली मोरा के बीच जून दोहजाजाशब़ीस तक बुलेट ट्रेन का ट्रायल शुरू कर दिया जाएगा इससे पहले इस हिस्से पर अक्टूबर दोहजार तेईस तक पुल बनाने का काम पूरा कर लिया जाएगा जिसके बाद ट्रेक निर्मान का काम शुरू होगा अच्छी बात ये है कि इस परियोजना की राह का सबसे बड़ा रोडा अब दूर हो गया है क्योंकि इस परियोजना के लिए लगभग 99 प्रतिशत भूमी का अधिकरन हो चुका है बताये गए कि महराश में कुछ देरी हुई लेकिन अब वहाँ भी करीब 90 फीजदी जमीन का अधिकरन हो चुका है पिसले तीन चार मेने में हमें महारास्टा सरकार से बहुत ही अभूत पूरा समर्थर मिला है और जितने भी हमारी जमीन की समस्यान थी पूरी हमारी खतम हो गई है 98 परसेंट लेंड एक्विशन महारास्टा में हो गया है इनी सब वजों से माना जा रहा है कि तैस समय पर बुलेट ट्रेन का काम पूरा हो जाएगा और 2026 तक मुंबई एहमदाबाद के बीच विकास बुलेट की रफ्तार से दोडने लगेगा Bureau Report Good News Today